मम्मी नाराज पर होने ही वाली वो तो चाहती है कि मैं डॉक्टर ही बनू इसने हॉलिडेज खतम और बोर्डिंग स्कूल चुरू एक दिन भी एक्स्ट्रा रुखने नहीं लिया मम्मी भी ना मम्मी ने अपनी लाइफ अपने आप ही बनाई अच्छा साल की थी जब उनके फादर ने उन्हें घर से निकाल दिया अखेड़े रहना का तो सोचने से भी ड़द लगता है मैंने अपने पापा को कभी देखा नहीं और मेरी अस्की मा वो बहुत बिमार रहती थी उनके बारे में सिर्फ एकी दिन याद है जो मैं कभी भुला नहीं पाती एक दिन कुछ लोग आए और उन्हें अम्बिलन्स में ले गए फिर वो कभी वापस ही नहीं आई फिर एक दिन मम्मी आई बहुत प्यार से मुझे अपनी गोल में बिठा और मुझे अपने घर ले गई तब एध खराब थी तो पूरी रात मेरे साथ बैठी रही सुबह मम्मी ने एक सुन्दर सी रेड फॉग पहनाई मेरे लिए धेर सारे चिप्स बनाए मम्मी के साथ दस साल हो गए अब तो मम्मी मम्मी कम और दोस्ट जादा बन गई संदे हम दोनों का फेवरिट दिन है बालों में तेल लगाने के बार दो पहन में मेरा फेवरिट लांच कड़ी चावल और रात में होर्र फिल्म डर लगता है पर मम्मी होती है ना तो नहीं लगता ये है मेरी मम्मी है ना प्यारी मम्मी ने लाइफ में इतने प्रॉब्लम्स देखें कितना कुछ सहा है पर फिर भी उन्होंने हमेशा मेरा ख्याल रखा है सिविक्स बुक में तो लिखा है कि सबके लिए बेसिक राइट सेम होते हैं फिर मम्मी को क्यों नहीं इसलिए में डॉक्टर ने लॉयर बनूगी मेरी मम्मी के लिए प्रॉब्लम्स देखें तर्षी नाल प्रॉब्लमस